The ultimate sports में आप सभी को अभिषेक सरकार का नमस्कार। तो दोस्तों, आज हम एक ऐसे खिलाड़ी के बारे में बात करने वाले हैं, एक ऐसे फुटबॉलर के बारे में बात करने वाले हैं जिसने फुटबॉल को बदल के रख दिया India में, जिसकी वजह से आज India में लोग फुटबॉल देखते हैं और स्टेडियम में जाते हैं किसी फुटबॉल मैच में। आज हम बात करने वाले हैं भारतीय कप्तान sunil chhetri की। भारतीय कप्तान sunil chhetri विश्व में सबसे ज़्यादा गोल करने वाले खिलाड़ियों की सूची में दूसरे पायदान पर है। भारत के उन खिलाड़ियों की सूची में भी शामिल है sunil chhetri जिन्होंने विदेशी क्लब के लिए खेला है और भी बहुत कुछ। इन सब स्किल से ही पता चलता है कि ये खिलाड़ी कितना बड़ा है। sunil chhetri ने भारतीय टीम के लिए जूनियर और सीनियर दोनों श्रेणियों में खेला है। वह मौजूदा भारतीय टीम के कप्तान भी है। 2008 में उनके कंबोडिया के विरुद्ध दो गोलों से वह रातों रात स्टार बन गए थे। पूरे वर्ल्ड ने उनकी प्रतिभा को देखा और उसकी सराहना की थी। दोस्तों, sunil chhetri जैसे महान फुटबॉलर के पर्सनल लाइफ या व्यक्तिगत और व्यावसायिक जीवन के बारे में और उनके जीवन के कुछ अनजाने पहलुओं के बारे में आपको बताने के लिए ही आज मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। तो दोस्तों, अगर आप sunil chhetri के जीवनी के बारे में कुछ भी जानना चाहते हैं तो ये वीडियो एंड तक देखिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। अगर आप sunil chhetri के फ़ैन हैं तो इस वीडियो को सबसे पहले लाइक कर दीजिए। sunil chhetri का जन्म 3 अगस्त 1984 को सिकंदराबाद में हुआ था। उनके पिता का नाम के बी छेत्री और माता का नाम सुशीला छेत्री है। उन्होंने गैंगटॉक में, दार्जिलिंग में, कोलकाता में और नई दिल्ली में अपनी स्कूली पढ़ाई की है। उन्होंने इतने सारे शहरों में इसलिए पढ़ाई की है क्योंकि उनके पिताजी इंडियन आर्मी के गोरखा रेजिमेंट में शामिल थे, जिसकी वजह से लगातार उनका शहरों में ट्रांसफ़र होता रहा है। sunil chhetri ने 2002 में Mohun Bagan क्लब के लिए खेलते हुए अपने पेशेवर करियर की शुरुआत की। फिर वो JCT में शामिल हो गए Mohun Bagan छोड़ के। JCT के बाद उन्होंने ईस्ट बंगाल ज्वाइन कर लिया। sunil chhetri के करियर में एक बहुत बड़ा पड़ाव तब आया जब 2010 में अमेरिका के Major League Soccer ने उनको Kansas City Wizards के लिए साइन कर लिया। विदेश जाने वाले वो इस उपमहाद्वीप के तीसरे खिलाड़ी बने। हालांकि यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में उनका करियर ज़्यादा लंबे समय तक नहीं चला और वो India के I-League में वापस आ गए, जहां पे उन्होंने चिराग यूनाइटेड के लिए खेला और Mohun Bagan के लिए खेला। sunil chhetri के पत्नी का नाम सोनम भट्टाचार्य है। उनके मेंटर और Mohun Bagan के महान खिलाड़ी सुब्रोतो भट्टाचार्य की बेटी है सोनम भट्टाचार्य। सोनम बिजनेस मैनेजमेंट का कोर्स स्कॉटलैंड से पूरा करने के बाद कोलकाता के सॉल्ट लेक एरिया में अपने दो होटल चलाती है। इसके पहले सोनम भट्टाचार्य कई समय तक sunil chhetri की गर्लफ्रेंड भी रही है। 4 दिसंबर 2017 को कोलकाता में sunil chhetri और सोनम भट्टाचार्य ने शादी की।
sunil chhetri की फ़ैन फॉलोइंग तब बहुत ज़्यादा बढ़ गई जब इंटरकॉन्टिनेंटल कप में sunil chhetri ने लोगों से फुटबॉल को बढ़ावा देने की अपील की। भारत जैसे करोड़ों लोगों के देश में फुटबॉल को उतना पसंद नहीं किया जाता, कुछ स्टेट्स को छोड़कर। भारत की ज़्यादातर जनसंख्या क्रिकेट को पसंद करती है, जबकि फुटबॉल दुनिया में क्रिकेट से भी ज़्यादा लोकप्रिय खेल है। इंटरकॉन्टिनेंटल कप में India और चाइनीज़ ताइपाई के बीच खेले गए मैच में sunil chhetri के हैट्रिक के बदौलत भारत ने पाँच शून्य से चाइनीज़ ताइपाई को हरा दिया था। लेकिन इस मैच को देखने के लिए स्टेडियम में सिर्फ 2000 लोग आए थे और ये किसी भी खिलाड़ी के लिए बहुत ही निराशाजनक हुआ था। इस मैच के बाद sunil chhetri टूट से गए थे, उनको बहुत बुरा लगा था कि उनके इतने बड़े मैच में सिर्फ 2000 ही लोग स्टेडियम में मैच देखने आए। उसके बाद sunil chhetri ने ट्विटर के एक वीडियो में लोगों को बोला कि हमें गाली दो, हमारी आलोचना करो, लेकिन कम से कम हमारा मैच तो देखने आओ। इसके बाद क्या था, sunil chhetri की इस वीडियो ने आग लगा दिया। सोशल मीडिया में इतना शेयर हुआ, विराट कोहली, सचिन तेंदुलकर, सौरव गांगुली, अभिषेक बच्चन जैसे लोग इस वीडियो को शेयर करते हुए नजर आए और लोगों से अपील करते हुए नजर आए कि अब indian football का मैच देखने हर एक हिंदुस्तानी पहुंचेगा स्टेडियम में। और कुछ ऐसा ही हुआ, अगला मैच शुरू होने से पहले ही पूरा स्टेडियम भारतीय दर्शकों से भर गया। इतना भर गया कि लोग बाहर खड़े हुए नजर आए और अपने टिकट का इंतजार करते हुए नजर आए। लोग बाहर खड़े होकर बोल रहे थे कि एक बार हमें स्टेडियम में घुसने दो। sunil chhetri के इस अपील के बाद मानो पूरा स्टेडियम नीला हो गया और एक समुंदर जैसा लगने लगा। अब जान लेते हैं sunil chhetri का नेटवर्थ क्या है, कितनी कमाई करते हैं sunil chhetri. sunil chhetri का भारत की टीम के लिए और अपने क्लब की टीम के लिए भी उनका करियर बहुत ही सफल रहा है। उन्होंने अपनी टीम के लिए जो किया वह उनके रिकॉर्ड बताते हैं। ये माना जाता है कि sunil chhetri की कुल संपत्ति वन मिलियन डॉलर है, जो लगभग भारतीय रुपए में 75 लाख रुपए के बराबर है। हालांकि ये संपत्ति क्रिकेटरों के मुकाबले तो बहुत ही ज़्यादा कम है, पर एक फुटबॉलर, एक indian footballer के नाते उन्होंने जो अचीव किया है वो सारे फुटबॉलर्स और फुटबॉल फैंस के लिए एक इंस्पिरेशन है। sunil chhetri अब कई सारे एड्स में भी नज़र आते हैं और उनके लिए स्पॉन्सर्स की झड़ी लगी हुई है। जहां पे दोस्तों क्रिकेटरों को हर एक मैच खेलने के लिए करोड़ों रुपए मिलते हैं, वहीं sunil chhetri को प्रति मैच 8 लाख रुपए मिलते हैं। धीरे-धीरे हम उम्मीद करते हैं कि sunil chhetri ने जैसे इंस्पायर किया है इंडियन यूथ को, और भी India से फुटबॉलर्स आएंगे और धीरे-धीरे India में फुटबॉल का जो फैन फॉलोइंग है वो बढ़ेगा और नेटवर्थ भी खिलाड़ियों का बढ़ेगा। हम sunil chhetri के सफल जीवन को देखते हुए कह सकते हैं कि वह भारतीय फुटबॉल टीम के अब तक के सबसे महान खिलाड़ियों में से एक है। उन्होंने अपने प्रदर्शन से सिर्फ भारत में ही नहीं, अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल में भी एक बहुत बड़ा नाम बनाया है।
उन्होंने हाल ही में अर्जेंटीना के महान फुटबॉलर मेसी को गोल करने के मामले में पीछे छोड़ दिया है। मैं इंटरनेशनल गोल्स की बात कर रहा हूँ। तो दोस्तों, मैं ये उम्मीद करता हूँ कि sunil chhetri के बारे में ये छोटा सा बायोग्राफी आपको पसंद आया होगा। और भी खिलाड़ियों के बारे में हम आपको बताते रहेंगे। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और क्रिकेट के अलावा बाकी खेलों को भी प्रोत्साहन देते रहेंगे हम। जय हिंद।